वेल्कम टू माई चैनल फ्रेंड्स आप लोगो मेरे चैनल में बहुत बहुत वागत है कि आज मैं ओक्त कि मोर्निंग वाकि दोरान अब ब्रस करते हैं मैं ब्रस नहीं करता हूँ, बलकि ब्रस के स्थान में मैं नीम का दातून कापटर्व करता हूँ देख सकते हैं दौसतों आप इससे क्या होगा आपके दातों में कीड़ा नहीं लगेगा अगर आप इस नीम के दातून का चबाने के दोरान दो घूट इसका रस को अंदर ले लेते हैं, तो आपका खुन जो मिठा है वो साफ कर देगा, दोस्तों प्राकृतिक चीज़ों से ज़्यादा लगाव रखिए, ब्रस करते हैं तो आपके मसुरों को छिल करके, बहुत जल्द दांतों को नुकसान पहुचाता है, और मैं चाहता हूँ, कि आप प्राकृतिक चीज़ों का उप्योग करें, इसके लिए एक और दातुन तोड़ना है, तो इसके लिए नहाया हुएदार देखता हूँ, आलस को हटा दें दोस्तों, यह तो बहुत ही पस्ता न पड़ेगा आने वाले समय में, सोच लिजिए, अभी समय है, यह देखी दोस्तों, यहां से मैं सीधे नीचे की और छलांग लगाया, और टहलते हुए, मैं आ गया, एक छोटा से नीम का पेर है, उससे मैं एक दो, डाली को निकाल लूँगा, जिससे कि यह पौधा भी, मरेना, आप देख सकते हैं दोस्तों किस तरह से, मसरूम, बहुत बड़ा मसरूम है, यह देखिए, आपको दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं, इतना बड़ा मसरूम बड़ा हुआ है, तो, और यह है नीम का पेर, इसमें से मैं एक दो, डाली को ले लूँगा, बाकि फिर यह बढ़ जाएंगे, तो फिर आगे ले लूँगा, दोस्तों आप भी, ज्यादा से प्राकिर्तिक ही चीजों का इस्तमाल करें, और स्वस्त रहने का प्यास करें, यह देखिए, यह हो गये, नीम के दातों, इसका उपयोग मैं लगबग, दो से तीन दिन ते करूँगा, सुबह साम, सुबह साम, एक और भी दीख रहा है, उसे मैं अगले दिन तोड़ूँग और भी बहुत सारे हैं, एक दिन मैंने वेडियो सुट करा था, वो जो आप पत्थर देख रहे हैं उपर में, वो दिख रहा है, वहां से किया था, जो की लिखा था उसमें थमलेल, उच्चे परवत से प्राकृतिक संदरी का आनन लेते हुए वेडियो बनाय था, धन्यवा काृति बनाय वेडा थादो हैीो पनने व्रें का इपाँ प्राएंगा थार Do Sto